स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा आठ में विषय गणित का ग्रीष्मकालीन गृह कार्य की सभी worksheet एक साथ सॉल्व करेंगे। जितनी भी आपको worksheet करनी है वह सभी छहों worksheet आपको सॉल्व इस वीडियो में एक ही वीडियो के अंदर मिल जाएगी। इसी के साथ आपको अन्य विषयों के भी हमारे चैनल पर उपलब्ध मिलेगी। सभी सीटों के लिए वीडियो एक बनाया गया है ताकि आप आसानी से एक ही बार में सभी सीट्स पूरी कर पाएँ। और साथ ही मैं आपको बता दूँ कि हमारा टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़ें ताकि कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ जो यूट्यूब पर साझा नहीं की जा सकती है वह टेलीग्राम चैनल पर साझा की जाती है, तो आप उस पर ज़रूर जुड़िए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। ये worksheet नंबर फर्स्ट है। हमें प्रतीक चिन्ह दिए गए हैं, उनकी सहायता से हमें बॉक्सों में संख्याओं को भरना है। जो गोला है वह हज़ार के बराबर है, जो पंचभुज है वह सैकड़ा सौ है, जो स्टार है वह ढाई है मतलब कि दस के स्थान पर है, और जो वर्ग है वह एक इकाई है। तो देखिए इधर देखिए दो गोले, फिर क्या है चार पंचभुज, फिर तीन स्टार हैं और तीन ही वर्ग हैं। तो देखिए हज़ार के स्थान पर दो आ गया, क्योंकि देखिए हज़ार के स्थान पर गोला था। इसी के स्थान चार की सैकड़ा की जगह चार है, ढाई पे तीन, इकाई पे तीन, तो संख्या क्या बनेगी दो चार तीन तीन। इसी के साथ अपने आगे भी करने हैं। तीन गोले तीन लिख दिया, दो पंचभुज, चार स्टार और तीन वर्ग, संख्या क्या बनेगी तीन हज़ार दो सौ तैंतालीस। अगला देखिए एक वर्ग है, एक वृत्त है, तीन पंचभुज, दो स्टार और दो वृत्त, तो एक तीन दो दो, संख्या क्या बनी एक हज़ार तीन सौ बाईस। अगला देखिए चार चार एक चार, क्या बनेगा चार हज़ार चार सौ चौदह। फिर देखिए पाँच दो तीन दो, संख्या क्या बनेगी पाँच हज़ार दो सौ बत्तीस। अगला देखिए तीन एक दो छः, संख्या क्या बनेगी तीन हज़ार एक सौ छब्बीस। अगला देखिए छः पाँच दो एक, क्या बनेगी संख्या छः हज़ार पाँच सौ इक्कीस। अगला देखिए तीन तीन दो चार, तो क्या बनेगी संख्या तीन हज़ार तीन सौ चौबीस। अगला देखिए पाँच सात एक जीरो है, पाँच है ये सात फिर एक, और वृत्त हम जो वर्ग है जो इकाई है वह दे नहीं रखी तो जीरो ले लेंगे, क्या बनेगा पाँच हज़ार सात सौ दस। एक चार चार एक, क्या बनेगी संख्या एक हज़ार चार सौ इकतालीस। अब worksheet नंबर दो करते हैं स्टूडेंट्स। ये ग्रीष्मकालीन गृह कार्य कक्षा छः गणित की है, जिसमें हमें रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। हमें छायांकित भाग और कुल भाग दे रखे हैं, हमें उससे भिन्न बताना है और अंश और हर भी बताना है।
सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए इसको सॉल्व कैसे करते हैं। एक गोला है जिसमें देखिए चार भाग हैं। चार भाग में से एक भाग भरा हुआ है, मतलब कि एक भाग छायांकित है। तो छायांकित भाग जो होता है उसे ऊपर लिखा ऊपर लिखा जाता है अंश की जगह, और हर की जगह जो कुल भाग हैं जो चार हैं तो चार नीचे लिखा जाता है। तो हर क्या हो गया चार, अंश क्या हो गया एक। तो बराबर किए गए कुल भाग कितने हैं चार, और छायांकित भाग एक है। इस प्रकार से हमें नीचे भी भरना है। और भिन्न क्या होता है छायांकित बट्टे कुल भाग। तो देखिए चार बराबर भाग चार हो गए, छायांकित एक है, भिन्न क्या हो गया एक बट्टे चार, अंश एक, हर चार। इसी प्रकार से आगे भी हमें करना है। बारह पाँच, तो पाँच बट्टे बारह हो जाएगा भिन्न, छायांकित भाग को ऊपर लिखते हैं और कुल भाग को नीचे। अंश क्या होता है छायांकित भाग होता है पाँच, तो बारह हर हो गया। आठ छः, छः बट्टे आठ, छः आठ। यहाँ पे देखिए तीन पाँच दे रखा है तो तीन लिखेंगे छायांकित में और कुल भाग हो जाएगा पाँच, क्या बना तीन पाँच। अगला देखिए यहाँ पे दे रखा है हमें पाँच और सात, तो पाँच छायांकित कुल सात, अंश पाँच हर सात। अब इसमें देखिए हमें अंश और हर दे रखा है तो क्या बन जाएगा तीन बट्टे आठ, तीन लिख देंगे छायांकित और कुल आठ। इधर देखिए सात और दस दे रखा है, सात बट्टे दस हो गया, सात छायांकित दस कुल। अगली worksheet देखते हैं जिसमें कुछ हमें जोड़ घटाव के प्रश्न दिए गए हैं, हमें उन्हें हल करना है समझकर। तो चलिए देखते हैं। रमेश के खाते में सात हज़ार चार सौ अड़तीस रुपये हैं, उसने दो हज़ार आठ सौ पचास रुपये निकाल लिए, तब रमेश के खाते में कितने रुपये बचे? तो उसके खाते में उसने निकाल लिए पैसे तो माइनस कर देंगे, कितना बचेगा स्टूडेंट्स माइनस करने पर, घटाने पर चार हज़ार पाँच सौ अट्ठासी। अगला देखिए, एक नगर में पुरुषों की संख्या है पंद्रह हज़ार तीन सौ अड़तालीस और महिलाएं हैं बारह हज़ार आठ सौ चौहत्तर। तो कुल कितनी जनसंख्या हुई? तो कुल पूछ रहा है तो जोड़ देंगे स्टूडेंट्स, जोड़ने पर क्या आ जाएगा अट्ठाईस हज़ार दो सौ बाईस। अगला देखिए, पल्स पोलियो के प्रथम चरण में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ छियालीस बच्चों ने व द्वितीय चरण में छब्बीस हज़ार नौ सौ अड़सठ बच्चों ने दवा दवाई पिलाई गई। तो कुल कितने बच्चों को दवाई पिलाई गई तो जोड़ देंगे स्टूडेंट्स, कितना आ जाएगा पाँच लाख सॉरी पचपन हज़ार पाँच सौ चौदह। अगला देखिए, मोहन के पास में ये स्टूडेंट्स आपको ये बता देता हूँ, ये है सात, ये कितना है, ये सात है, ये है हमारा जीरो, और जो ये संख्या है ये चार है और ये जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा सात जीरो चार जीरो है, ये सात जीरो चार जीरो। और ये देखिए ये तीन पाँच जीरो चार है, तीन पाँच जीरो चार। तो आप घटाएंगे कितना आ जाएगा, दस में से छः चार गए तो छः बच गया। अब यहाँ पे देखिए तीन बच जाएगा, हासिल चली गई थी क्योंकि, तो तीन इस प्रकार से लिखते हैं। फिर दस में से पाँच गए तो पाँच, अब यहाँ पे बचे कितने बचेंगे यहाँ पे? ये सात है तो सात के स्थान पर छः बच जाएगा क्योंकि हासिल चली गई थी तो यहाँ पे छः में से तीन गई तो तीन। तो क्या बन जाएगा? तीन पाँच तीन छः। स्टूडेंट्स आपको हिंदी में लिखना है, इसका मतलब होता है तीन पाँच तीन छः। कंफ्यूज नहीं होना है आपको हिंदी भाषा से। देखिए अगला देखिए प्रश्न। सुशीला बाजार में एक अलमारी खरीदी उसने। ये भी मैं आपको बता दूं कौन कौन संख्याएं हैं। छः पाँच पाँच जीरो, छः हज़ार पाँच सौ पचास है। और वह एक कूलर उसने कितने में खरीदा? ये दो है, ये सात है, ये छः है और ये पाँच है। तो कुल रुपए कितने खर्च हुए? दोनों को जोड़ देंगे स्टूडेंट्स, कितना आ जाएगा? जीरो और पाँच, पाँच बच जाएगा। पाँच और छः ग्यारह होते हैं। एक इस प्रकार से लिखते हैं स्टूडेंट्स, इस प्रकार से एक लिखा जाता है। ये एक हो जाएगा, हासिल की चली गई एक, छः और सात तेरह, तीन हासिल लगी एक, छः और दो आठ और एक नौ। तो आपको नौ लिखना है स्टूडेंट्स। ये छः है, ये दो है, इस प्रकार से लिखा जाता है नौ। अगला देखिए, रामू कुम्हार ने दीपावली पर पहले दिन 1500, दूसरे दिन 1250 दीपक बेचे। यदि शुरुआत में उसके पास 5000 थे तो बताओ अब कितने हुए? दोनों को जोड़ देंगे, पहले दिन और दूसरे दिन जो बेचे, कितना आ जाएगा? 2750। अब उसके पास थे कितने? 5000। तो 5000 में से 2750 घटा देंगे, बचे कितने? 2250। अगली worksheet देखिए, ग्रीष्मकालीन गृह कार्य कक्षा छः गणित की स्टूडेंट्स, जिसमें हमें क्षेत्रफल को समझना है। देखिए क्षेत्रफल क्या होता है? किसी भी वृत्त या वर्ग का लंबाई गुना चौड़ाई। जैसे कि इसमें लंबाई पाँच है और चौड़ाई भी पाँच है, तो पाँच गुना पाँच कितना हो जाएगा? पच्चीस वर्ग मीटर। इसकी जो यूनिट होती है वर्ग मीटर में होती है स्टूडेंट्स, ये आपको लगाना भूलना नहीं है, इसके मार्क्स कट जाते हैं तो एग्जाम में। देखिए इसमें देखिए लंबाई दस है और छः मीटर चौड़ाई है। क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई दस गुना छः साठ वर्ग मीटर आ गया। तीसरा प्रश्न देखिए, क्षेत्रफल निकालना है, लंबाई गुना चौड़ाई, लंबाई 110 और चौड़ाई 70, कितना आ जाएगा गुना करने पर? सात हज़ार सात सौ वर्ग मीटर। अगला है नीचे दिए गए आयताकार माप वाली आकृति को क्षेत्रफल ज्ञात करना है। लंबाई दे रखी है हमें, चौड़ाई दे रखी है अड़तालीस और बयालीस, दोनों को गुना कर देंगे, क्षेत्रफल कितना आ जाएगा? दो हज़ार सोलह वर्ग सेंटीमीटर। अगला देखिए तीस लंबाई है, चौड़ाई है पच्चीस, दोनों को गुना करेंगे कितना आ जाएगा? सात सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर। अगला देखिए हल करना है। एक वर्गाकार रुमाल के चारों ओर गोटे की लंबाई साठ सेंटीमीटर है। ये वर्गाकार रुमाल है जिसपे चारों ओर गोटा लगा हुआ है स्टूडेंट्स, जिसकी लंबाई कितनी है? टोटल साठ है। तो एक भुजा की लंबाई कितनी होगी?
और क्षेत्रफल कितना होगा? हमें पता है वर्गाकार की सभी भुजाएँ समान होती है तो मान लेते हैं एक भुजा x है तो सभी क्या हो जाएँगी? X। सभी को जोड़ दीजिए, क्योंकि सभी के बराबर कितना दे रखा है? साठ। तो चार एक्स कितना हो गया? X plus x plus x plus x बराबर साठ। तो चार एक्स बराबर साठ हो गया। तो चार एक्स बराबर साठ हो गया तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा? साठ बट्टे चार मतलब कि पंद्रह सेंटीमीटर। क्षेत्रफल हमें पता है लंबाई गुना चौड़ाई होती है, लंबाई भी पंद्रह, चौड़ाई भी पंद्रह पंद्रह गुना पंद्रह, दो सौ पच्चीस वर्ग सेंटीमीटर उत्तर आ जाएगा। अगली सीट देखते हैं स्टूडेंट्स ग्रीष्मकालीन गृह कार्य कक्षा छः गणित की, जिसमें हमें सारणी से टैली मार्क्स का मिलान करके उचित प्रश्नों के हल करने हैं। देखिए, एक कक्षा में छात्रों से जब उनके जेब खर्च के बारे में पूछा गया तो इस प्रकार के उत्तर मिले। ये निम्न उत्तर हैं। तो हमें बताना है सारणी बनाकर टैली मार्क्स और छात्रों की संख्या बताकर। जेब खर्च, यहाँ पे कुछ मिस्टेक थी, मैंने सही कर दी है स्टूडेंट्स। तो आपको क्या लिखना है, पहले जितनी भी संख्या है उनको एक एक संख्याओं को लिख देंगे, जैसे दो, चार, पाँच, सात और दस, इनमें यही संख्या है। अब दो कितनी बार आया है? एक बार, दो बार, तीन, चार और पाँच। पाँच बार है दो। तो कैसे लिखते हैं? एक, दो, तीन, चार और पाँच बार क्या करते हैं? कट करते हैं। तो कट करके हमने बना दिया है टेली मार्क्स। ठीक है, आपको इसी प्रकार से करना है। और छात्रों की संख्या पाँच। चार कितना था जेब खर्च, कितने जनों का था, आप गिन के लिखेंगे तो चार आएगा उत्तर। तो छात्रों की संख्या भी चार है। पाँच कितने जनों की है? एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः जने हैं। तो पाँच और एक छः, छः हो गए। सात कितने जनों के हैं? सात आप देखेंगे तो आठ जनों के पास हैं, तो आठ उत्तर हो जाएगा। दस कितने जनों के पास है? दो जनों के पास है, तो दो उत्तर हो जाएगा। अब प्रश्न उत्तर दे रहे हैं सारणी पढ़कर। तो देखिए, पाँच रुपये जेब खर्च वाले छात्रों की संख्या कितनी है? देखिए, पाँच रुपये वालों की छः संख्या है, छः लिख देंगे। दस रुपये वालों की है, देखिए दो है, दो लिख देंगे। और छात्रों में कुल, सॉरी, कक्षा में कुल कितने छात्र हैं सभी को जोड़ देंगे, उत्तर आ जाएगा पच्चीस। अगला देखिए, कक्षा चार के विद्यार्थियों के प्रथम टेस्ट के अंकों के आधार दे रखे हैं, तो हमें नीचे दी गई सारणी में उनको लिखना है। तो देखिए, दो अंक प्राप्त करने वाले संख्याओं कितनी हो जाएगी? चार जने हैं, गिन के देखेंगे हम, एक, दो, तीन और चार। चार लिख दिया है, टैली मार्क बना दिया है। तीन के तीन वाले पाँच हैं तो पाँच लिख देंगे टैली मार्क बनाकर। चार वाले तीन हैं और पाँच वाले दो हैं। अब देखिए, सारणी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर बताने हैं। सबसे ज़्यादा छात्रों के प्राप्त अंक क्या हैं? तीन हैं। पाँच जनों के हैं तीन, तो तीन उत्तर आ जाएगा स्टूडेंट्स। अगला देखिए, दो अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या कितनी होगी? दो हो जाएगी। अगला देखिए, चार या अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या नौ हो जाएगी स्टूडेंट्स, क्योंकि देखिए चार से अधिक, चार से अधिक पूछ रहा है वह। देखिए चार से अधिक प्राप्त करने वाले कितने हो गए?
पाँच, चार या चार से अधिक, और ये पाँच और चार को जोड़ देंगे, नौ छात्र हो गए। अगला देखिए स्टूडेंट्स, अगला हमारा सीट है कक्षा छः गणित ग्रीष्मकालीन गृह कार्य की, जिसमें हमें वाहन और उनकी संख्याओं के बारे में दर्शाया गया है। तो हमें इसको दंड आलेख के द्वारा नीचे प्रदर्शित करना है। देखिए मोटरसाइकिल चौदह, स्कूटर आठ, कार चार, जीप दो, साइकिल दस। तो स्टूडेंट्स मोटरसाइकिल कितने जनों के पास है? चौदह। एक मैंने लाइव करने के लिए आपको छोड़ दिया है। तो देखिए चौदह चौदह तक लगाएंगे हम निशान और उस पर मार्क कर देंगे, उसको छायांकित कर देंगे। स्कूटर वाले कितने हैं? देखिए आठ, तो आठ तक भर देंगे। कार वाले हैं हमारे पास चार, चार तक भरेंगे स्टूडेंट्स। जीप वाले दो हैं और साइकिल वाले दस हैं, तो दस तक भर देंगे। इस प्रकार से आप इसको बना देंगे। मोटरसाइकिल वाले कितने हैं हमारे पास? चौदह हैं, ये याद ध्यान रखिएगा स्टूडेंट्स, ये गलत है स्टूडेंट, साइकिल नहीं आएगा। सबसे अधिक संख्या किस वाहन की है? तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल उत्तर आ जाएगा। चार पहिए वालों की संख्या देखिए, कार और जीप को जोड़ देंगे, दोनों चार पहिए होते हैं दोनों में, तो चार और दो छः उत्तर आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा पूरा गृह कार्य ग्रीष्मकालीन का कक्षा छः के लिए। हमने एक ही वीडियो के माध्यम से आपको समझाया है और करवाया है। इसी प्रकार अन्य भी देखने के लिए जुड़ रही चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ना भूलें। धन्यवाद।